नमस्कार, जय हिंद, जय माँ भारती। आप सभी का हमारे YouTube channel SMC chariya में मैं राजकुमार शर्मा स्वागत और अभिनंदन करता हूं। सबसे पहले हिंदुस्तान के तमाम देशवासियों को जो विजयदशमी के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। और आप सभी ने हमें खूब सपोर्ट किया है और उसके उपलक्ष्य में आप सभी ने पचास हज़ार जो सब्सक्राइबर है वो पहुंचा दिए हैं। आप सभी का स्नेह और आप सभी का आशीर्वाद यूँ ही बना रहे। इस वक्त मैं जो सीकर जिले के अंतर्गत फतेहपुर कस्बा है वहाँ पर खड़ा हूँ और उसकी बात करें तो जो दुर्गा चौक है वहाँ का ये दृश्य दिखा रहे हैं, जहाँ पर Western Shoes है उनका आज ओपनिंग होने जा रही है, उसकी आज शुरुआत होने जा रही है। इससे पहले western collections, western kids wear, western saris और वेस्टर्न स्पोर्ट्स, ये तमाम इनके जो प्रतिष्ठान है वो यहाँ पर पहले से संचालित हो रहे हैं। हर समय हर साल में एक नया प्रतिष्ठान वेस्टर्न के नाम से मार्केट में आता है, लॉन्च होता है और लोगों का इनके प्रति जो व्यवहार है, लोगों की जो कनेक्टिविटी है वो बहुत शानदार रहती है। आज Western Shoes है उनका यहाँ पर शुभारंभ होने जा रहा है। बहुत सारे संतों का सानिध्य यहाँ पर मिलने वाला है। राजनीति से, सामाजिक क्षेत्र से और इनसे जुड़े हुए जितने भी लोग हैं वो सारे यहाँ पर आने वाले हैं। और इस जो प्रतिष्ठान है उनका संपत जी और साथ में जो नरेश जी है वो दोनों और ऑल ओवर जो फैमिलीज है, महर्षि ब्रदर्स फैमिली है, वो सारी संचालित करेगी। आइए इस पूरे कार्यक्रम का यहाँ पर दुर्गा चौक जो है फतेहपुर, वहाँ से अवलोकन करते हैं। और ये देखिए जो Western Shoes है उसके अंदर का दृश्य हम आप लोगों के डिस्प्ले के ऊपर दिखा रहे हैं। आप फतेहपुर या उसके आसपास से कहीं से भी विजिट करते हैं या बिलोंग करते हैं तो आपसे निवेदन रहेगा यहाँ की आप विजिट करें। मैंने आपको पहले बता दिया है वेस्टर्न कलेक्शन फतेहपुर जो लगातार यहाँ पर संचालित है। उसके बाद वेस्टर्न साड़ीज है, उनका भी यहाँ पर शानदार संचालन है, वो महर्षि ब्रदर लगातार करते हैं। उसके बाद वेस्टर्न किड्स वेयर है और प्रीवियस ईयर जो वेस्टर्न स्पोर्ट्स है उनका यहाँ पर शुभारंभ हुआ था और आज वेस्टर्न जो शूज़ है उनका शुभारंभ होने जा रहे हैं। जो भी वैरायटी और ख़ास तौर से अगर आप हमारे चैनल को देखकर विजिट करते हैं तो आपको कहीं ना कहीं जो भी परसेंट के हिसाब से है वो डिस्काउंट भी यहाँ पर मिलने वाला है। बहुत शानदार जो प्रतिष्ठान है वो यहाँ पर महर्षि ब्रदर्स नरेश जी, संपत जी, संजय जी, जो भी इनसे जुड़े रमेश जी और उनका पूरा जो परिवार है वो लगातार संचालित करता है। आपके कॉन्टैक्ट नंबर है वो भी मैं इस डिस्प्ले के ऊपर डाल रहा हूँ, आप यहाँ के विजिट कर सकते हैं। और आसान सा जो एड्रेस है बावड़ी गेट है, दुर्गा पूजा चौक है जो फतेहपुर है, वहाँ पर आप पहुँचे और इस प्रतिष्ठान है उसके आप विजिट करें। बहुत खूबसूरत वर्तमान में जिस तरह की ज़रूरत होती है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको जो शूज़ है वो मिलने वाले हैं। आप विजिट करें और ये जो नया प्रतिष्ठान है उनको भी आप अपना विश्वास, आपका स्नेह, आपका प्रेम लगातार यहाँ पर दिखाएं। और ये देखिए यहाँ पर जो संतों का पहुँचना शुरू हो गया है। आपकी स्क्रीन के ऊपर परम श्रद्धेय विनयनाथ जी महाराज नजर आ रहे हैं, उनके साथ में प्रकाश दास जी महाराज नजर आ रहे हैं और शेखावाटी की एक बहुत बेहतरीन आवाज़ जिन्होंने देश और दुनिया तक अपनी पहचान बनाई है, रुखनसर आश्रम से परम श्रद्धेय गुलाबनाथ जी महाराज, उनका सानिध्य यहाँ पर मिलने वाला है। और वेस्टर्न कलेक्शन के जितने भी संचालित करने वाले हैं, उनके इष्ट मित्र, उनके चाहने वाले, उनके रिश्तेदार हैं, वो सारे यहाँ पर पहुँचने का सिलसिला वो शुरू हो चुका है। बड़ी संख्या में कोई भी कार्यक्रम होता है उनकी जब ओपनिंग करते हैं तो यहाँ पर सामाजिक क्षेत्र से, धार्मिक क्षेत्र से, राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए हर व्यक्ति यहाँ पर पहुँचता है और लोगों का जो आने का सिलसिला है, विशेष रूप से संतों का सानिध्य है वो मिलता है। उनके अलावा जो सीनियर सिटीजन्स है, युवा साथी है, वो बहुत अलग पहचान रखते हैं और YouTube channel SMC chariya पर इनका जो तृतीय कार्यक्रम है वो यहाँ पर ओपनिंग होने जा रही है। और मैंने आपको बता दिया अलग अलग प्रतिष्ठान है वो लगातार पिछले दिनों से यहाँ पर संचालन हो रहा है। आप देखिए चारों तरफ बड़ी संख्या में जो चाहने वाले हैं, इष्ट मित्र हैं, वो यहाँ पर जुड़ चुके हैं और बहुत भव्य कार्यक्रम है। वो महर्षि ब्रदर्स है, वो यहाँ पर रखते हैं। एक छोटे से गांव से निकलकर एक बहुत बड़ी उन्होंने पहचान बनाई है फतेहपुर के अंदर, यानी वेस्टर्न कलेक्शन कहा जाए, वेस्टर्न के नाम से एक बहुत बड़ा ब्रांड है वो वर्तमान में बन चुका है। और बहुत सारे युवा साथी है, बहुत सारे सीनियर्स है, उन तक वर्तमान में इनकी रीच है। और माँ भगवती से कामना करते हैं कि इनका जो व्यवसाय है, इनका जो बिजनेस है वो दिन दोगुना रात चौगुना ही बढ़ता रहे, क्योंकि संतों का सानिध्य मिलता है। पूर्व जो विधायक है वो भी यहाँ पर पहुँच चुके हैं, आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे हैं। और इस समय जो पूजा अर्चना है वो शुरू हो चुकी है और हमारे सनातन संस्कृति के अनुसार पूजा अर्चना का जो कार्य है वो भी यहाँ पर जारी है। और संतों का सानिध्य है और अभिनय महर्षि नज़र आ रहे हैं जो यहाँ पर पूर्व और इस समय पूर्व विधायक रतनगढ़ अभिनय महर्षि है, उनका इस समय तिलकार्चन किया जा रहा है। जो तस्वीरें हैं और हम लगातार आपको बावड़ी गेट की यहाँ पर फतेहपुर से पहुँचा रहे हैं। और परम श्रद्धेय गुलाबनाथ जी महाराज हैं, उनके समय तिलकार्चन किया जा रहा है हमारी परंपरा के अनुसार पूजा अर्चना। और अब इस आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे हैं कूदन से परम श्रद्धेय प्रकाश दास जी महाराज है, वो नजर आ रहे हैं, उनके इस समय तिलकार्चन किया जा रहा है। और जितने भी संतों का सानिध्य है। और अब आप देख सकते हैं विनयनाथ जी महाराज हैं, वो इस समय आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे हैं। Western Shoes है, उनका उद्घाटन समारोह है, उनके ओपनिंग सेरेमनी है, उनकी तस्वीरें हम आप लोगों तक लगातार यहाँ से पहुँचा रहे हैं। Western collection, western kids wear, western sarees, western sports, ये सारी चीज़ें हैं। उनका पहले से यहाँ पर प्रतिष्ठान है, उनका संचालन। आपकी स्क्रीन के ऊपर मधुसूदन जी भिंडा है, अब भाजपा के नेता है, फतेहपुर से बिलोंग करते हैं, वो भी आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे हैं। और इन सभी के संतों के सानिध्य में इस कार्यक्रम का और Western Shoes का परम श्रद्धेय गुलाबनाथ जी महाराज रुखनसर आश्रम। और ये जो है प्रतिष्ठान उनका इस समय शुभारंभ हो चुका है और अब संत है वो अपने कदम है वो आगे बढ़ाएंगे। ये देखिए आपकी स्क्रीन के ऊपर जो लगातार तस्वीरें नजर आ रही, परम श्रद्धेय गुलाबनाथ जी महाराज का सानिध्य है, उनके साथ में अभिनय नाथ जी है वो नजर आ रहे हैं। और पूर्व विधायक एक दबंग आवाज़ के धनी अभिनेश जी महर्षि आपकी स्क्रीन के ऊपर, उनके साथ में प्रकाश दास जी, ये तमाम संतों का सानिध्य। और आपकी स्क्रीन के ऊपर मधुसूदन जी नजर आ रहे हैं, भाजपा के नेता फतेहपुर से। वेस्टर्न कलेक्शन है, जो Western Shoes है, वेस्टर्न कलेक्शन, वेस्टर्न साड़ीज़। और ये देखिए आपकी स्क्रीन के ऊपर।
यहाँ पर हर चीज़ के प्रत्येक चीज़ें उनको बड़ी बारीकी से यहाँ पर दिखाया जा रहा है। ये देखिए जो तस्वीरें हैं, ये देखिए आपकी स्क्रीन के ऊपर ब्रह्मा कुमारी जी है वो पहुंची हुई है और शुभकामनाएं देने के साथ में जो तस्वीर है, एक भेंट है, वो भी यहाँ पर विश्व महारानी लक्ष्मी की और साथ में विश्व महाराज नारायण और लक्ष्मी की तस्वीर, क्योंकि कोई भी काम है, कोई भी व्यवसाय है, उनको चलाने के लिए सबसे ज़्यादा लक्ष्मी की ज़रूरत पड़ती है, वो यहाँ पर भेंट की गई है। आपकी स्क्रीन के ऊपर हम लगातार जो बावड़ी गेट है जहाँ पर दुर्गा चौक है उसका दृश्य दिखा रहे हैं। बहुत सारे प्रतिष्ठान है वेस्टर्न के नाम से लगातार संचालित हो रहे हैं। Western collection, western western kids wear, western saris और प्रीवियस ईयर जो वेस्टर्न स्पोर्ट्स है उनका भी उद्घाटन हुआ था। और लगातार जो महर्षि ब्रदर्स है वो कुछ ना कुछ नया करते ही रहते हैं और आज बहुत सारे हर समय संतों का सानिध्य मिलता है, राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हुए लोग पहुंचते हैं। हमारे बीच एक राजस्थान की बहुत बड़ी दबंग आवाज़ में इन्हें हमेशा कहता हूँ, अभिनेश जी महर्षि जो पूर्व विधायक रतनगढ़ से वो जुड़े हुए हैं, उनसे इस प्रतिष्ठान के बारे में और आज के इस कार्यक्रम के बारे में स्टेटमेंट लेते हैं। सर, सबसे पहले तो आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आज जिस तरह से नया प्रतिष्ठान यहाँ पर जो Western Shoes है उसकी ओपनिंग हुई है, आप इससे पहले वेस्टर्न जो किड्स वेयर है उनमें भी आप आकर गए थे और विशेष लगाव है आपका। वैसे तो हर व्यक्ति से लगाव है, लेकिन जो यहाँ पर जिस तरह से वेस्टर्न का जो ग्रुप है उनसे विशेष लगाव है। किन शब्दों में तमाम जो व्यूवर्स है वो देख रहे हैं उनके प्रति आप क्या कहना चाहोगे?
देखिए, महर्षि परिवार मेरा अपना परिवार है और यहाँ पर संपत बैठेंगे। ये वेस्टर्न किड्स के उद्घाटन में भी मैं आया, Western Shoes के उद्घाटन पर भी मुझे आने का अवसर मिला। मैं कोई राजनेता के रूप में यहाँ उपस्थित नहीं हुआ हूँ, मैं परिवार के सदस्य के रूप में उपस्थित हुआ हूँ। छोटों को आशीर्वाद देने के लिए उपस्थित हुआ हूँ और बड़ों का स्नेह और आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए यहाँ उपस्थित हुआ हूँ। मुझे मुझे बहुत खुशी है, महर्षि परिवार प्रतिदिन कड़ी मेहनत करके लगन के साथ में आगे बढ़ रहा है और व्यापार के अंदर कार्य शुरू करना तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उसको लगातार प्रगति के पथ पर आगे बढ़ने के लिए उसका लोगों का विश्वास प्राप्त करना पड़ता है।
सर छह साल में पांच ओपनिंग हुई है।
इसलिए मुझे खुशी है कि महर्षि परिवार अपनी प्रतिष्ठा को अपने कहे अनुसार कार्य करके आगे बढ़ाने का काम कर रहा है। मैं आज के इस शुभ अवसर पर संपत जी और परिवार के सभी सदस्यों को बहुत बहुत बधाई देता हूं और भगवान से प्रार्थना करता हूं कि खूब फलें फूलें और लोगों के बीच में अपने विश्वास को कायम करें।
सर एक प्रश्न और, लगातार पिछले पाँच छः साल के दौरान पांच ओपनिंग हुई है, लोग मार्केट में आते हैं, एक बार आते हैं उसके बाद चले जाते हैं। कहीं ना कहीं व्यवहार है जिस तरह का इनके प्रति लोगों के प्रति लगाव है, खासतौर से युवा जुड़े हुए हैं बहुत सारे आसपास में, किसी को भी पूछ लो, जैसे फतेहपुर बेल्ट है, कहीं पर भी आप जाके पूछोगे तो कि वेस्टर्न कलेक्शन तो इनके बारे में बता देंगे। छः साल में पाँच ओपनिंग, क्या कहना चाहोगे?
मैंने कहा ना, कड़ी मेहनत करते हैं, लोगों का विश्वास प्राप्त किया है, बड़ा परिवार है, सभी लोग लगन के साथ में काम करते हैं। और युवाओं की जहाँ तक बात है, आज ये जो कार्यक्रम हो रहा है, जो ये उद्घाटन हो रहा है, ये युवाओं के लिए ये वेस्टर्न कलेक्शन हुआ तो भी है और Western Shoes हैं तो भी है। मैं शुभकामना देता हूँ।
यहाँ पर संतों का सानिध्य विशेष रूप से है और इसी क्रम में हमारे साथ बहन ब्रह्मा कुमारी सुनीता जी जुड़ी हुई है। आप थोड़ा सा बताएं वेस्टर्न कलेक्शन के बारे में और जिस तरह से आज के कार्यक्रम में पहुंचे उनके बारे में भी।
Western Shoes हाउस के मालिक को हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। और आपने जो ये शोरूम खोला है तो जो भी यहाँ पर आएंगे उन सभी को अच्छे से शूज़ मिलेंगे, सुविधाजनक मिलेंगे, रीज़नेबल रेट पर मिलेंगे। यही हमारी मालिक से शुभकामनाएं हैं।
आपने एक जो टाइटल है ब्रह्मा कुमारी के बारे में बहुत सारे लोग हैं वो अधिकांश चीज़ों के बारे में जानते भी नहीं है, बहुत सारे लोगों तक ये वीडियो जो है वो लगातार शेयरिंग भी होगा, तो थोड़ा उनके बारे में भी आप जानकारी दें।
जी, प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय एक शिक्षण संस्थान है जहां पर राजयोग की शिक्षा दी जाती है, जहां पर प्रत्येक विश्व में संस्था के केंद्र खुले हुए हैं, जहां पर नशा मुक्त और व्यसन मुक्त और तनाव मुक्त जीवन के बारे में निःशुल्क सेवन डेज़ का कोर्स कराया जाता है। अतः सभी भाई बहनों से हमारा नम्र निवेदन है, कृपया आप सेवा केंद्र में आइएगा और अपने जीवन को खुशहाल बनाने के लिए और हमारे विश्व रूपी समाज को सुखी और स्वस्थ बनाने के लिए इसका लाभ आप ज़रूर लेवें। और ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हमारी संस्था है जहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति को ऐसा खुशनुमा जीवन जीने की कला सिखाई जाती है।
संतों का सानिध्य है वो विशेष रूप से जो वेस्टर्न कलेक्शन है महर्षि परिवार है उनके ऊपर लगातार मिलता रहता है। हमारे साथ इसी क्रम में परम श्रद्धेय प्रकाश दास जी महाराज है, अब वो जुड़े हुए हैं। विशेष लगाव, वैसे तो हर का ही लगाव है इनसे, एक बार जो आदमी जुड़ जाता है वो अपनी तरफ से अगर गलती नहीं करता तो इनसे कभी टूटता नहीं है। मेरा पिछले चार सालों का प्रैक्टिकल प्रयोग है, मैं किसी समय रिकॉर्डिंग करके वीडियो डाला करता था, उस समय से ये लगातार वहाँ पर जुड़े हुए हैं, उस समय से हमारे साथ ये लगातार जुड़े हुए हैं। और परम श्रद्धेय प्रकाश दास जी महाराज है, उनसे भी एक छोटा सा स्टेटमेंट लेना चाहेंगे। गुरुदेव, आप लगातार इस परिवार से जुड़े हुए, इस संस्था से, इस प्रोडक्ट से आप जुड़े हुए हैं, जो हर समय एक बहुत बड़ी पहचान पिछले पाँच छः सालों में इन्होंने बनाई है। किन शब्दों में आज जो Western Shoes है उनकी ओपनिंग हुई है, उनका उद्घाटन हुआ है, क्या कहना चाहोगे आप?
बढ़िया जोरदार उद्घाटन कराया है, बहुत अच्छा है, बढ़िया आदमी है।
स्वामी मकरंद जी महाराज है, वो भी यहाँ पर इस कार्यक्रम में पहुँचे हैं। और वैसे भी मैंने आपको पहले ही बताया, जब शुरुआत की हमने क्लिप ली थी उस समय संतों का विशेष लगाव रहता है। और कहते हैं जब बसंत आता है उस समय प्रकृति का माहौल है वो बदल जाता है, और जब संत किसी के जीवन में आते हैं तो उनका जो संस्कार है वो बदल जाता है। और संत हमेशा जब भी आते हैं तो कहीं ना कहीं हमारा जो जीवन है उसको परिवर्तित करते हैं। और वर्तमान में तो देखा जाए तो संतों के प्रति लोगों का विशेष लगाव है, ये हमारे सनातन के बढ़ाने का बहुत अच्छा प्रतीक है। और सभी जो संत यहाँ पर पहुँचे हैं उनका सम्मान जो Western Shoes है वहाँ पर किया जा रहा है।
हमारे साथ प्रवीण जी झाझड़िया जुड़े हुए हैं जो गांगियासर से बिलोंग करते हैं, गांगियासर के वो रहने वाले हैं और प्राय प्राय इस हर उद्घाटन समारोह में या वेस्टर्न्स जो मैं तो कहता हूँ एक बहुत बड़ा ब्रांड है फतेहपुर का, और माँ भगवती से कामना करते हैं कि लगातार बढ़ता ही जाए। प्रवीण जी, आप लगभग हर कार्यक्रम में शिरकत करते हैं, आप हर कार्यक्रम में लगभग पार्टिसिपेट करते हैं और महर्षि ब्रदर्स है, उनसे विशेष लगाव है। क्या कहना चाहोगे तमाम जो युवा साथी है, तमाम जो देश और दुनिया के प्रत्येक कोने में सुन रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो आज इनका जो प्रतिष्ठान नया खुला है, सबसे पहले तो मैं संपत जी महर्षि और उनके पूरे परिवार को हार्दिक शुभकामना और उनको बधाई देता हूँ कि आपका जो शॉप खुली है वो निरंतर प्रयास करे और अच्छा लोगों से जुड़े। दूसरी बात, इनके साथ जो भी व्यक्ति एक बार लगाव या जुड़ जाता है वो दूसरी दुकान पर कभी भी नहीं देखता, क्योंकि इनका व्यवहार जो शालीनता और उनका जो एक लोगों के प्रति स्नेह है, एक परिवार की तरह। जब हम आज मुझे कम से कम छः से सात साल हो गए उनसे जुड़े हुए, एक निरंतर परिवार की तरह रहना। तो मेरा तो यही कहना है कि एक बार फतेहपुर में जब भी आओ, आप आओ कपड़े लेने, शूज़ लेने, वेस्टर्न स्पोर्ट्स, Western Shoes पर बिल्कुल पधारे।
हमारे साथ इस प्रतिष्ठान को सभी मेंटेन करते हैं। वैसे हर जो महर्षि परिवार के सदस्य वो सारे बैठते हैं, लेकिन विशेष रूप से यहाँ पर जो इस जो Western Shoes है उन पर प्रतिदिन यहाँ पर अगर आपको मिलेंगे जो तो ये जो व्यक्तित्व नज़र आ रहा है नरेश जी शर्मा है, वो यहाँ पर आएंगे। नरेश जी, सबसे पहले तो आपको जो नया प्रतिष्ठान है, दीपावली का पावन सीजन आ रहा है और विजयदशमी का पावन पर्व, उनके हार्दिक शुभकामनाएं और माँ भगवती से, माँ लक्ष्मी से कामना करते हैं, क्योंकि कोई भी व्यवसाय चलाते हैं तो लक्ष्मी का उसके ऊपर आशीर्वाद बना बना रहना बहुत ज़रूरी होता है और लगातार बना हुआ ही है। आपने जो ये प्रतिष्ठान शुरू किया है, इस पर किस प्रकार के शूज हैं, कितनी रेंज से यहाँ पर शुरू होंगे और कौन-कौन सी कंपनी के जो शूज है वो अवेलेबल रहेंगे?
हमने इसमें ब्रांडेड से लेके लोकल तक का काम किया है। आपको मैं शूज़ की तरफ लेके चलता हूँ। इसमें फर्स्ट कॉपी का माल है, फर्स्ट कॉपी है इसमें, जो 2000 के लगभग रहेगी रेंज। जो एडिडास और पूमा में, नाइकी में फर्स्ट कॉपी का माल है, उसमें 2000, 2200, 2100, 1800, 1800 से स्टार्ट हो गया कॉपी का माल और 3000 तक हमारे पास शूज़ मिल जाएंगे आपके पास।
उनके अलावा एक बात बताएं आप, शुरुआती रेंज कम से कम अगर कोई लेना चाहे तो कितने रुपए में शुरू होगी
शुरुआती रेंज 500 रुपये से स्टार्ट होगी हमारे पास शूज़ में, लास्ट तक ढाई हज़ार, तीन हज़ार तक रेंज मिल जाएगी।
और अधिकतम जो लास्ट तक है वो? और हमारा कोई वीडियो देख रहा था तो उसके लिए कोई कंसेशन?
इसके लिए विशेष डिस्काउंट मिल जाएगा, हमारी तरफ से 10% लेस किया जाएगा। आप।
चलिए, बिल्कुल इन्होंने पूरी जो जानकारी है वो दे दी और वैसे आ, मैंने पूरा वीडियो आपकी स्क्रीन के ऊपर दिखा दिया है। इनके कॉन्टैक्ट नंबर है वो डिस्प्ले के ऊपर मैं फ्लैश कर रहा हूँ, आप यहाँ से जुड़िए। मैंने फिर से बता दिया, किड्स वेयर जो वेस्टर्न है वो यहाँ पर संचालित होता है। उनके अलावा वेस्टर्न कलेक्शन है वो तो लगातार यहाँ पर चल ही रहा है। वेस्टर्न स्पोर्ट्स है वो भी है, जहाँ पर आपको क्रिकेट, कबड्डी, कोई भी किट है, मोमेंटो है वो चाहिए तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। वेस्टर्न साड़ीज है उनका भी संचालन हो रहा है। जिस तरह की आपको ज़रूरत पड़े, जो नंबर डिस्प्ले के ऊपर है आपको डाले जा रहे हैं, उनसे आप कॉन्टैक्ट कीजिए। और जैसा हमें बताया, अगर आप हमारा वीडियो या जो भी जितने सोशल मीडिया का यहाँ पर शेयर किया गया, अगर आप उनसे पहुँचते हैं तो आपको विशेष छूट मिलेगी। हमारे साथ सद्दाम जी जुड़े हुए हैं, सद्दाम हुसैन साहब हैं जो कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते हैं। वैसे जो व्यवसाय चलाते हैं उनके लिए कोई पार्टी इंपॉर्टेंस नहीं रखती क्योंकि इनके पास सभी लोग आते हैं, लेकिन अपनी अपनी विचारधारा है। सद्दाम साहब, आप बताएं, महर्षि ब्रदर्स है, वेस्टर्न कलेक्शन है, उनसे काफ़ी सालों से आप लगातार जुड़े हुए हैं। इनका जो प्रतिष्ठान है, इनका जो व्यवहार है, लोगों के प्रति कनेक्टिविटी है, उन पर आप क्या कहना चाहोगे?
सबसे पहले नमस्कार। वेस्टर्न कलेक्शन के जो ये महर्षि ब्रदर्स हैं, इनके पास इनके हर वैरायटी में, जैसे इनके पास कपड़ों का भी है, स्पोर्ट्स शूज़ वगैरह का भी है। इनका व्यवहार बहुत अच्छा है लोगों के साथ, मार्केट में इनकी पकड़ बहुत अच्छी है और ये सभी लोगों को एक समान एक नज़र से देखते हैं। बहुत ही व्यवहारिक, बहुत ही सरल स्वभाव के व्यक्ति हैं ये सब।
एक बात बताएं सद्दाम साहब, पिछले पाँच साल छः साल में पांच प्रतिष्ठान का ओपनिंग करना बड़ी बात है, ये क्या लगता है आपको? लोगों के साथ कनेक्टिविटी है तभी तो ये संभव हो पाया।
नहीं, लोगों के साथ कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, वरना पाँच साल अगर सरवाइव मार्केट में करना बहुत मुश्किल है। और बल्कि ये तो हर साल नया नया कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट, नया शॉप का उद्घाटन इनका मार्केट में हो रहा है, तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। अगर लोगों का इनको सहयोग नहीं होगा, लोगों के साथ इनका जुड़ाव नहीं होगा, तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है। और इतना अच्छा जुड़ाव है लोगों का, जो लोग इनसे एक बार जुड़ गए वो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है कि मतलब इनसे अलग जा सकें। और इनके व्यवहार में कोई कमी नहीं है जिसकी वजह से मतलब लोग इनसे अलग हों।
हमारे साथ गोविंद जी जुड़े हुए हैं, उनसे भी हम थोड़ी बातचीत करने का प्रयास करते हैं। गोविंद जी, नया प्रतिष्ठान है जो Western Shoes है, उनकी ओपनिंग हुई है, क्या कहना चाहोगे? तमाम जो लोग हैं, बहुत सारे युवा साथी, वेस्टर्न एक बहुत बड़ा ब्रांड है, वो फतेहपुर का बन चुका है।
बिल्कुल सर, वेस्टर्न जो हमारा ग्रुप है, सबसे पहले तो ठाकुर जी महाराज की बहुत बड़ी दया है, गुरु महाराज की बहुत बड़ी दया है, क्योंकि वेस्टर्न ग्रुप के ये छठी ओपनिंग है। इतनी ओपनिंग शायद किसी भी ग्रुप की फतेहपुर के अंदर है नहीं। एक वेस्टर्न ही ऐसा ग्रुप है जिसके अंदर हमारी वेस्टर्न कलेक्शन है, वेस्टर्न स्पोर्ट्स है, किड्स वियर है, साड़ीज़ है, शूज़ है, ये हमारी ओपनिंग हुई है। और इसके लिए सबसे बड़े बड़ा एक तो जो लोगों का प्यार, जो स्नेह है वो बना रहता है, और जो व्यवहार, भाई सबसे बड़ी बात है, कोई भी हम काम करेंगे तो व्यवहार से काम चलता है। हमारा सब लोगों का, हम जो भी हम भाई हैं, हम सब लोगों का व्यवहार बड़ा अच्छा रहता है। और जनता का भी आशीर्वाद, भाई जो भी लोग हैं जो हमसे जुड़े हुए हैं, उनको हम विश्वास के साथ उनके साथ काम करते हैं, उनका आशीर्वाद हमेशा हमें बना रहे, बना रहा है। अभी तभी ये हो पाया है कि आज हमने ये छठी ओपनिंग की है ये वेस्टर्न ग्रुप के नाम से।
धन्यवाद आप सबके सहयोग और आपने जो हम पे जो विश्वास बनाया है, उस विश्वास विश्वास के कारण ही ये सब संभव हो पाया है। हम उम्मीद करेंगे कि आपने जो हम पे जो विश्वास बनाया है उस विश्वास को हम कायम रखेंगे और हमारे पास जितने भी कस्टमर आते हैं, है ना, तो वो एक विश्वास के साथ आते हैं कि वेस्टर्न कलेक्शन या वेस्टर्न ग्रुप हमारी स्पोर्ट्स की बहुत बड़ी प्रतिष्ठान है, जिसमें राजस्थान में जितने भी टूर्नामेंट होते हैं, कबड्डी कबड्डी, क्रिकेट, जितने भी वॉलीबॉल वगैरह, उन सब के टूर्नामेंट है, हम यहाँ से स्पॉन्सर भी करते हैं और युवा बहुत बड़ी संख्या में हमसे मिलके रहते हैं।
संपत जी, एक प्रश्न और रहेगा। मैंने सुना है कि आप जो भी जितनी आपकी आय होती है उसका पाँच परसेंट या छः परसेंट है वो सामाजिक स्तर पर या गौशाला के लिए या धार्मिक क्षेत्र पर या जो जरूरतमंद लोग हैं उन तक भी आप पहुंचाते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा कारण रहा है।
हमारी ये है कि हमें संतों का सानिध्य है वो हर वक्त बना रहता है। हाँ, तो क्या है कि मानव जो हमारे जो मानव एक अनुभूति है उसके हिसाब से हम जितना भी कमाते हैं उसका पाँच परसेंट हिस्सा गौशाला में हो या क्रिकेट टूर्नामेंट में हो, आज के समय में युवा जितने भी हमसे जुड़े हुए हैं उनके किसी न किसी रूप में हम उनके साथ में जुड़े रहते हैं।
भाई जी एक लास्ट मेरो प्रश्न है, थारो एक आइडियल है, मैं बाहर आकर देखियो आइडल है धीरू भाई अंबानी, बी के पीछे के राज है वो बताओ।
<laughs> <laughs> हर कोई बचपन से कुछ ना कुछ बनना चाहता है, ज़रूरत है उस लक्ष्य के पीछे हमें काम करने की। तो वो एक बहुत बड़ी सोच है, वो व्यक्ति नहीं है, एक व्यक्तित्व है और व्यक्तित्व के पीछे कहीं ना कहीं मेरी जो सोच है वो जुड़ी हुई है। और ये है कि हमें सं, संतों का सानिध्य बना रहता है, हमारी सद्बुद्धि भगवान ऐसे ही बनाए रखे और सबके साथ हमारा सहयोग बना रहे।
संपत जी, एक प्रश्न और है, एक छोटे से गांव से आप निकलकर इतनी बड़ी मार्केट में एक बहुत बड़ा ब्रांड बन जाना, किस तरह से आपने इसको लगातार आगे बढ़ाया है, वो भी थोड़ा सा बताइए हमारे तमाम।
हमारे घर में गुरुदेव हैं, ये हमारे मार्गदर्शक हैं, इनका आशीर्वाद, संतों का आशीर्वाद हम पे बना रहता है और ये सब है वो संतों के आशीर्वाद के कारण ही संभव हो पाया है।
ये था Western Shoes फतेहपुर का दिखाया गया कार्यक्रम, जहां पर आज भव्य उद्घाटन है, वो विजयदशमी के पावन उपलक्ष्य में हुआ है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे संतों का सानिध्य इस कार्यक्रम में प्राप्त हुआ है। दीपावली का सीजन आ रहा है और विशेष रूप से हमारे राजस्थान में, हमारे ग्रामीण क्षेत्र में और चाहे वो शहर क्षेत्र हो, दीपावली के पावन पर्व पर नया सामान खरीदने की हमारी बहुत बड़ी परंपरा है। वो चाहे जूते खरीदने का काम हो, चाहे वो कपड़े खरीदने का काम हो, चाहे उनके अलावा साड़ीज़ खरीदने का, चाहे छोटे बच्चों के लिए कपड़े, आप सभी तरह का जो वेस्टर्न कलेक्शन है, वेस्टर्न एक बहुत बड़ा ब्रांड है, वो फतेहपुर का बन चुका है। और उनके डिस्प्ले के ऊपर मैं नंबर डाल रहा हूँ संपत जी के, उनके अलावा जितने भी यहाँ पर जुड़े हुए हैं सभी के, आप इनसे कॉन्टैक्ट कीजिए। बहुत शानदार फैसिलिटी वो लगातार देते हैं, और चाहे स्पोर्ट्स के मामले में हो, चाहे वो अन्य कपड़ों के मामले में हो, और नया प्रतिष्ठान इन्होंने शुरू किया है। माँ भगवती से कामना करते हैं कि ये लगातार दिन दोगुनी रात चौगुनी प्रगति करते रहें। मैं था YouTube channel SMC chariya से राजकुमार शर्मा। आपको कैसा लगा कार्यक्रम, आप फीडबैक जरूर देना इस कार्यक्रम को लेकर, और आप फतेहपुर के आसपास से बिलोंग करते हैं तो जरूर जुड़े, और अगर आप फिर भी कहीं से चलकर आते हैं भारत की किसी भी कोने से, और अगर आप फतेहपुर आते हैं एक बार, तो आपको मैं लोकेशन है वो फिर से बता देता हूँ, बावड़ी गेट दुर्गा पूजा चौक है, वहाँ पर आप पहुँचिए और इनसे दिए गए नंबर है उनसे आप खरीदे या ना खरीदे ये तो आपकी विवेक के ऊपर डिपेंड करता है। आप इनसे कनेक्टिविटी जरूर कीजिए और आप इनसे यहाँ पर पहुँचकर एक प्यारी वाली चाय वाली मुलाकात जरूर कीजिए। धन्यवाद।